पहली बात, आपकी चेतना आपकी है ही नहीं। आपकी जो चेतना है वह पूरे मानव जाति की चेतना है, क्योंकि जो आप सोचते हो, जो आपके विश्वास है, जो आपकी संवेदनाओं की अभिव्यक्ति है, जो आपकी प्रतिक्रियाएं हैं, आपके दुख, दर्द, असुरक्षा, आपके ईश्वर और बाकी सब पूरी मानव जाति के द्वारा साझा किया जाता है। चाहे आप अमेरिका जाओ, इंग्लैंड जाओ, रशिया जाओ, चाइना जाओ, मानव जाति में दुख है, वह कष्ट में है। सब मृत्यु से डरते हैं। उनकी विचारधाराएं हैं, विश्वास है, आदर्श है। वे कोई खास भाषा बोलते हैं, पर सोचना, महसूस करना, प्रतिक्रियाएं सारी मानव जाति द्वारा साझा की जाती है। यह वास्तविकता है, सच है। बोलने वाले का कोई आविष्कार नहीं, कल्पना नहीं, अनुमान नहीं। यह वास्तविकता है। आप पीड़ा में जीते हो, आपका पड़ोसी भी पीड़ा में ही जीता है, चाहे वह आपसे हजारों मील दूर रहता हो, उसे भी पीड़ा होती है। वह भी असुरक्षित महसूस करता है जैसे आप करते हो। शायद आपके पास बहुत पैसा हो, पर भीतर से आप असुरक्षित हो। वैसे ही अमेरिका का रईस इंसान, पावरफुल इंसान, वे सभी इस दर्द, चिंता, अकेलापन, निराशा से गुजरते हैं। तो आपकी चेतना आपकी नहीं है, आपका विचार भी आपका वैयक्तिक विचार नहीं है, आपका खुद का अकेले का नहीं है। विचार सार्वजनिक है। सोचना आपका अकेले का नहीं है, वह सबका है, सामान्य है। गरीब, गवार, अपरिष्कृत, छोटे से गांव में रहने वाले व्यक्ति से तो सबसे परिष्कृत मस्तिष्क तक, बड़े से बड़े वैज्ञानिक, पूरी मानव जाति इसे साझा करती है।
इसलिए यह आपका वैयक्तिक, व्यक्तिगत विचार करना नहीं है। इसे समझना थोड़ा बहुत मुश्किल है, इसे देख पाना और इसके सत्य को पहचान पाना, जान पाना मुश्किल है, क्योंकि हम सब संस्कारित है, कंडीशन्ड है। आपकी सारी धार्मिक किताबें, चाहे मुस्लिमों की हो या ईसाइयों की हो या बाकी किसी दूसरे धर्मों की हो, वे सारी किताबें व्यक्तिगत विचार को बनाए रखती है, उसका पोषण करती है, वैयक्तिक विचार की धारणा को। आपको इस पर सवाल खड़ा करना चाहिए। आपको इस मामले के सच का पता लगाना चाहिए। और हम साथ मिलकर खोजबीन कर रहे हैं और हम देखते हैं कि दुनिया का हर इंसान, चाहे वह समाज के ढांचे का कितना भी निचले दर्जे का इंसान हो, और दुनिया का सबसे बड़ा दार्शनिक, वैज्ञानिक क्यों ना हो, वे सब विचार करते हैं, सोचते हैं। फिर से यह चेतना पूरे मानव जाति की है, इसलिए कोई व्यक्तिगत इंसान नहीं। हाँ, सतही बाहरी तौर पर कोई नाटा हो सकता है, कोई लंबा हो सकता है, कोई ज़्यादा शिक्षित हो सकता है बाहरी तौर पर, पर भीतर से वह पूरे मानव जाति का क्षेत्र साझा करता है जो सार्वजनिक है। अगर आप इसका बहुत गहराई से, बहुत करीब से परीक्षण करते हैं तो यह तथ्य है। पर अगर आप डरे हुए हैं, वैयक्तिक की धारणा की संस्कारबद्धता में जकड़े हुए हैं, तो फिर आपको इस असाधारण तथ्य की विशालता, असीमता कभी नहीं समझ आएगी कि आप ही पूरी मानव जाति है। वहाँ से फिर प्रेम है, दया है, बुद्धि है। पर अगर आप केवल वैयक्तिक विचार की धारणा से संस्कारित हो, फिर आप अंतहीन उलझनों में खोए रहते हो, क्योंकि वह भ्रम पर आधारित है, तथ्य पर नहीं। चाहे वह भ्रम हजारों सालों पुराना ही क्यों ना हो, फिर भी वह भ्रम ही है।
आप आप आपके वातावरण का नतीजा हो। जो भाषा आप बोलते हो, आप उसका नतीजा हो। जो खाना आप खाते हो, जो कपड़े आप पहनते हो, जो पर्यावरण में आप जीते हो। परंपराएँ जो अतीत से पीढ़ी दर पीढ़ी पकड़ाई गई है, आप वही सब हो। आप उसी समाज का उत्पाद हो जिसे आपने ही बनाया है। समाज आपसे अलग नहीं है। इंसान ने समाज बनाया है, निर्मित किया है। समाज लालच, नफरत, जलन से भरा, हिंसा, युद्ध, निर्दयता से। और उसने असाधारण तकनीकी दुनिया का भी निर्माण किया है। तो आप ही समाज है और समाज ही आप है। आप व्यक्ति के तौर पर नहीं हो। यह एक सत्य है जिसे व्यक्ति को समझना चाहिए। बोलने वाला क्या कह रहा है उसका स्वीकार मत कीजिए, पर खुद के अपने अकेलेपन पर सवाल खड़ा कीजिए, क्योंकि व्यक्तिगत मतलब अकेलापन, खुद को दूसरे से अलग कर लेना। जैसे देश खुद को अलग कर लेता है, जैसे भारतीय और बाकी सब, और वे सोचते हैं कि अकेले हो जाने में सुरक्षा है। नहीं, अकेले हो जाने में कोई सुरक्षा नहीं, पर मानव जाति का प्रतिनिधित्व करने वाली अलग-अलग देशों की अलग-अलग सरकारें इसे बनाए रखती है, जिस कारण वे युद्धों को भी बनाए रखते हैं। तो अगर आप इस सत्य को जान जाते हैं कि आप व्यक्ति के तौर पर नहीं हो, आप व्यक्तिगत रूप से नहीं हो, बाहर से आप लंबे या नाटे हो सकते हो, पर भीतर से वह कोई विभाजन नहीं है। हम सब एक ही समस्याओं को साझा करते हैं। तो अगर इस सत्य को आप जान जाते हो, और मुझे आशा है कि आप जानोगे ही, फिर क्या आप एक इंसान के तौर पर जो पूरी मानव जाति का प्रतिनिधित्व कर रहा है, तो क्या आप मूलभूत मनोवैज्ञानिक मानसिक क्रांति ले आ सकते हैं?